बोट का पार्टी पाल 50 यहाँ पर आ चुका है और क्या यह मतलब बेस्ट पीकर है पार्टी स्पीकर इसकी बैटरी लाइफ कैसी है और मोस्ट इंपोर्टेंटली इसकी साउंड कैसी है वेल यह सारी चीज़ें आने वाली है इस वीडियो में मेरे नाम है श्रीवम और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस पीकर पर बेस्ट पील्ट ढूना चाते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ पहला लिंक चेक कर सकते हैं तो यह रहा श्रीपिंग पैकेज और इसको जल्दी से अन्बॉक्स कर देते हैं तो सबसे पहली चीज जो मुझे इसके अन्दर पसंद आई वो है इसकी डिजाइन और बिल्ट मतलब इन्होंने पिल्कुल जेबी अल्बूम बॉक्स से इंस्पिरेशन ली हुए है और मैं काफी बढ़िया काम किया इन्होंने इसको एकदम प्रीमियम प्रोड़क्त पनान कि यह कितना स्टर्डी और सॉलिड है और मतलब अगदम प्रीमियम वाली फील आती है आपको अब फ्रेंट में आपर तीन ड्राइवर दिये हुए है जो कि अल्मूनियम ग्रिल के पिछे कवर्ड है और दोनों साइट पे हमारे को बेस रेडियाजर मिलते हैं अब यहाँ प स्ट्राप लगा सकते हैं जो कि काफी कन्वीनेंट है मतलब अगर आप ट्रिप्स पर जा रहे हैं तो आप इसको असानी से से कैरीगर के लेकर जा सकते हैं वहाँ पर बढ़िया बात तब रहती है अगर यह इंक्लूड करके साथ में एक स्ट्राप देते पर नहीं दिया अंदर ऑक से इंपूट है और एक टाइप सी दे रखे चार्जिंग के लिए तो यह थी बैक पैनल और अब इसके फ्रंट में देखिए जो इसका स्टार है जो असली चाम है स्पीकर का वहाँ यह आरजीबी लेडी इस वीडियो बनाने दे तो फ्रंट में आप पर कर सकते हो आप इसके अंदर यहाँ पर बटन दिया हुआ है लाइट के लिए तो वहाँ से आप इसके दो-तिर प्री सेट में स्विच कर सकते हो तो यह जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यह लो बैटरी की आवास थी तो इसको बंद कर रहता हूं क्योंकि फिर तिंग बचता रहे हैं अब अर्जीबी कंट्रोल के सिवा यहाँ पर और भी बटन दिया हुआ है जिसे कि पावर ओन ओफ यहाँ पर स्टीरियो मोड दिया हो कि अगर आपको बस दो स्पीकर है तो आप उनको कर सकते हो स्टीरियो मोड में उसके बाद मोड बटन दिया हो जहां से आप इसे FM और यहाँ फिर Bluetooth मोड में स्विच कर सकते हो एक प्ले पॉस बटन दिया हुआ है RGB LED कंट्रोल दिये हो है और यहाँ पर वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन और साथ में बैटरी इंडिकेटर्स दिये हो है इनोंने चार LED यहाँ पर तो यह था पूरा ओवरोल डि आप इसको यूज कर सकते हैं और साथ-साथ कॉल्स वगएरा भी ले सकते हैं तो एक बार इसको टेस्ट करके देखते हैं कि कितना अच्छा साउंड करता है तो यह है ओडियो कॉलिटी करें कि काफी जादा है जब मैं वीडियो देख रहा तो असानी से पता चल रहा था कि क अच्छा साउंड करते हैं तो आप भी देख सकते हैं कि साउंड कितनी देर बाद आती है आपको टेस्ट करके दिखाता हूं और सेकिंड इशू इसके अंदर है बैटरी का तो इसके थाउजन मिलियाम पावर की बैटरी दी हुए है जिसको अराउंड फोर एंड हाफ आफ आउस लगते हैं चार्ज करने में मतलब साढ़े चार गंटे इसको चार्ज करने में लगते हैं चोकि काफ़ी सादा टाइम है भाई तो इसमें कोई fast charging वगए데 होनी चाहिए दी और साढ़ीचार गंटे चार्ज करने के बाद भी ये साड़े जार घंटे का ये बैकप देते हैं तो मेरे ख्याल से बैटरी बैकप बिलकुल ऐसा सही है मतलब इसका साइस दे के हम सोच सकते थे कि थोड़ी बड़ी बैटरी देते इसके अंदर कोई फास्ट शार्जिंग वगरा भी डाल देते तो बढ़िया रहा था मतलब 6-8-10 गंटे तो चलता मतलब चार घंटे में तो बना ड्रिंक्स वगर ये कठी हरता रह जाता है अब बात करें सबसे जरूरी चीज़ के बारे में जो कि डिसाइड करेगा कि आपको इस पीकर लेना चाहिए या नहीं और वो है sound quality तो specification wise ये है 20W RMS speaker मतलब 20W के output है इसके अंदर सामने आपर दो driver दिया हुए तीन इंच के और एक tweeter दिया हुए दो इंच का और side में दो bass aerators दिया हुए जिसे के मैंने बताया तो इस सब को सुनने के बाद आपको लगा होगा कि ये काफी loud होंगे और काफी अच्छी sound होगी तो मैं बताना चाहूँगा कि ये loud तो काफी है कि अगर आप 300-400 square foot cover करना चाहते हैं कोई room या area तो असानी से ये sound से उसको भर देगा पर in terms of actual sound ये काफी weak हैं मतलब अगर मैं breakdown करो किसी भी sound को जैसे कि mids, highs और lows तो जो mids और highs हैं वो काफी बढ़ी हैं इसके अंदर vocals और specifically acoustic guitar काफी साउंड करते हैं मतलब ऐसा लगता है speaker से भार आ रहे हैं पर जैसी kick drum शुरू होते हैं तो आपको पता चलेगा कि sound काफी खराब हो जाती है तो जैसी bass आती है तो क्या होता है कि high end और vocals बगेरा सारे suffer कर रहे होता है ऐसा लगता है सुनने में मतलब दबा-दबा सा लगता हलका-लका क्यूंकि जो drivers हैं वो सारी जान अपनी bass निकालने में लगा देते हैं तो इस वैसे जो high end होती है और बाकी frequencies होती है वो ऐसे लगता है कि सफर कर रही है थोड़ा और ऐसा भी नहीं है कि bass बहुत ही जादा बड़िया quality के आ रही है और आप सब ignore कर दो अब सोचो अगर मैं इसकी bass से satisfied नहीं हुआ तो bass heads वालों को क्या हाल होगा आपको मैं एक simple सी सला देता हूँ कि आप क्या कर सकते हो नीचे जाओ और subscribe को क्लिक करो ताकि जब भी मैं कोई बड़िया सा bass heads वालों के लिए speaker ढूँँ तो आपको notification आ जाए पर अभी के लिए मैं ये कहूँगा कि boat ने काफी बड़िया effort किया है speaker को बनाने में मतलब ये capable है अच्छी sound produce करने के क्योंकि जब मैं इसको एक फीट दूर से सुन रहा था तो सारी frequencies काफी अच्छे से सुन रहे थी पर जैसी मैंने एक step पीछे लिया तो वही pale सी sound लगी मुझे तो better luck next time Google पे तो अगर आगर मुझे से बूचते हैं तो मैं कोगा कि एक great effect है board की तरफ से और मेर को लगता कि आगे चल के बड़िया speakers बनाएंगे ऐसे party वाले पर अभी के लिए 4700 रूपीज बिल्कुल भी वर्थ नहें लगते हाला कि मैं इसको 3500 रूपीज में लिया है तो तब ही मेर को नहीं लगा कि थोड़ा बड़िया हो सकता था रेलेटिव को गिफ्ट देंगे वो भी खुश हम भी खुश तो यह थी आज की वीडियो लाइक शेयर सब्स्क्राइब स्टे सेफ बड़ाइ प्रश बड़ाइ स्टे सब्सक्राइब स्टे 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 साइब ए्यक्राइब खर्याब ट्रयारी ए्यारी काने ।